नमस्कार आप देख रहे हैं आज की खबर में हूँ आपकी साथ चुवानी पांडे आज से करी तीन साल पहले लोग जियो सिम के लिए लंबी लंबी लाइनू में खंडू खड़े रहते थे चाहे रात हो या दिन लोग समय निकाल कर जियो सिम पाने के लिए लाइनू में खड़े रहते थे सिर्फ और सिर्फ जियो की फ्री सर्विस का इस्तमाल करने के लिए और उस दोरान जियो के देश भर में काफी ग्राहक बन गए थे जोनोंने तीन साल Jio Sim की Free Service का भरपूर फाइदा उठाया लेकिन अब तीन साल बार Jio ने अपने ग्राहकों को एक तकड़ा जटका दिया है अब Jio से दूसरे नेटवर्क पर कॉलिंग करने के लिए आप पैसे देने होंगे Jio से Jio Network पर कॉलिंग फ्री रहेगी लेकिन किसी दूसरे नेटवर्क पर कॉलिंग के लिए यूजर्स को 6 पैसे प्रती मिनट की दर से भुकतान करना होगा Jio ने कहा है कि अब से ग्राहकों को Jio से दूसरे नेटवर्क में कॉलिंग के लिए IOC टॉप अप रिचार्ज करवाना होगा अब तक केवल डेटा के लिए रिचार्ज कराना होता था और कॉलिंग और SMS की सेवा फ्री मस दी थी आपकी जानकारी के लिए बता दें कि टेलिकॉम सेक्टर में Jio की एंट्री 5 सितंबर 2016 को हुई थी तब से लेकर अब तक कंपनी कॉलिंग की सेवा फ्री दे रही थी तो ऐसी जानकारी उप लिए बने रही आज की ख़बर के साथ नमस्कार